Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit.
Hey guys, this is Rohit Bhakat and welcome back to my channel Mobile Talk. आज हम बातें करेंगे Realme के नए स्मार्टफोन narzo n53 के बारे में, जहां पर Realme अंडर 10,000 पे कैमरा के अंदर काफी फोकस कर चुका है, काफी अच्छे काम कर चुका है। ऑल्सो लुक्स के अंदर देख ही सकते हो, यहां पर आपको मिलता है एक सस्ता वाला आईफोन। जस्ट लुक्स के मामले में ये फोन काफी आगे निकलता है, सिर्फ लुक्स के मामले में नहीं, फीचर्स के मामले में भी। तो आज हम करेंगे इस narzo n53 की detail camera review. And guys, आप सभी के लिए एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, चैनल पे नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि गाइस काफी सारा बातें कर चुका हूँ डिटेल पे कैमरा के बारे में, आपको काफी नॉलेज मिल जाएगा। और वीडियो अगर आपको यूजफुल लगता है तो वीडियो को जरूर लाइक करना, शेयर करना नहीं भूलना। पहले गाइस यहाँ पर कैमरा फीचर्स के मामले में थोड़ा बातें कर लेते हैं। यहाँ पर जो मेन कैमरा मिल रहा है 50 मेगापिक्सल का एपर्चर f1.8 के साथ, एंड सेकेंडरी आपको पोर्ट्रेट कैमरा मिल रहा है। बट रियलमी कहीं पर भी डिटेल पे मेंशन नहीं कर चुका है कि जो सेकेंडरी कैमरा मिल रहा है ये कितने मेगापिक्सल का, लेकिन मुझे लगता है ये कैमरा अप्रॉक्स आपको 2 मेगापिक्सल का मिलेगा या बिलो 2 मेगापिक्सल का कैमरा ये मिल रहा है। एंड फ्रंट की तरफ देख ही सकते हो आपको यू नॉच शेप के अंदर मिल रहा है एट एम पी का फ्रंट कैमरा एपर्चर f2.0 के साथ। तो इस फोन से मैंने काफी सारा शॉट ले चुका हूँ। एंड फीचर्स के मामले में बात किया जाए तो अंडर 9000 पे रियलमी आपको सभी तरह के फीचर्स प्रोवाइड कर रहा है, like portrait mode, night mode and guys slow motion videos capture कर सकते हो। एंड 50 मेगापिक्सल का आपको डेडिकेटेड मोड प्रोवाइड किया जा रहा है। तो काफी अच्छे फीचर्स है अंडर 9000 के। काफी कंपनी की बात कर लो ना, तो इस फोन के अंदर जितना भी फीचर्स मिला है ना, तो काफी ऑफलाइन ब्रांड के अंदर लाइक 12,000, 13,000 के फोन के अंदर भी इतना अच्छे कैमरा फीचर्स नहीं मिलता है। तो इस फोन से मैंने काफी सारा शॉट ले चुका हूँ, like day light shot, outdoor shot, indoor shot, night shots भी कैप्चर कर चुका हूँ। सभी आपको दिखाऊंगा एक एक करके विदाउट कलर करेक्शन। एंड ये सारे फोटोज अगर आपको चेकआउट करना है या जो भी मैंने वीडियोग्राफी कर चुका हूँ वो सारे अगर वीडियोग्राफी आपको रॉ फोटोज देखना है तो आप डिस्क्रिप्शन चेकआउट करना, आपको सभी फोटोज एंड वीडियोज का लिंक मिल जाएगा। तो ये जो 50 मेगापिक्सल का कैमरा है ना, अगर आप फुल फ्रेम साइज पे कोई भी फोटोज लेते हो लाइक फोटोज मोड के अंदर, वहां पर सभी फोटोज 16:9 फ्रेम साइज पे आपको 9 मेगापिक्सल का आउटपुट मिलेगा। एंड देख ही सकते हो आपको 9 मेगापिक्सल का जो डिफॉल्ट आउटपुट मिलता है कुछ इस टाइप का। एंड फोटो क्वालिटी बात किया जाए अंडर 9000 के अंदर ना, रियलमी यहाँ पर काफी अच्छा आउटपुट आपको दे रहा है। एंड गाइस मैं कहना चाहूंगा इसकी जो शार्पनेस क्वालिटी है एंड फोटो की जो डिटेल्स क्वालिटी है ना, काफी पसंद आ जाएगा। काफी कंपनी आपको शायद 12,000 के अंदर, 13,000 के अंदर भी इतने अच्छे शार्पनेस क्वालिटी नहीं प्रोवाइड करते। कलर क्वालिटी की बात किया जाए तो देख ही सकते हो कलर्स वगैरह भी काफी अच्छा है, बट सम टाइम आपको सैचुरेटेड इशू मिल सकता है। अब गाइस नेक्स्ट बढ़ते हैं, सेम फोटोज अगर आप डेडिकेटेड 50 मेगापिक्सल मोड से लेते हो तो 50 मेगापिक्सल मोड के अंदर कुछ ज्यादा आपको फीचर्स नहीं मिलता है। तो 50 मेगापिक्सल का जो भी आउटपुट मिलता है आप देख सकते हो कुछ इस टाइप मिल जाएगा। जहां पर मैं बातें करना चाहूंगा नॉर्मल फोटो से कभी कभी आपको लगेगा फोटो थोड़ा सा एक्सपोज या थोड़ा सा एक्सपोज इशू आपको मिल सकता है 50 मेगापिक्सल के अंदर, बट आपको जो डिटेल्स की क्वालिटी मिल रहा है ना वो काफी बेहतर है। और कलर क्वालिटी की बात किया जाए तो नॉर्मल फुल फ्रेम साइज जैसे ही आपको कलर्स वगैरह प्रोवाइड किया जा रहा है। और गाइस फोटो मोड के अंदर देख सकते हो काफी सारा अच्छे फीचर्स मिल रहा है, ऑटो एचडीआर का सपोर्ट मिल रहा है, आपको काफी अच्छे अच्छे कलर फिल्टर्स प्रोवाइड किया जा रहा है और इसके साथ ही आपको ब्यूटी ऑफ एंड ऑन करने का ऑप्शन भी प्रोवाइड किया जा रहा है। तो फीचर्स काफी बेहतर है। चलिए मूव ऑन होते हैं और बढ़ते हैं पोर्ट्रेट शॉट की तरफ। तो यहाँ पर आपको अनस्पेसिफिक पोर्ट्रेट कैमरा मिल रहा है, बट सच में गाइस यहाँ पर जो भी आउटपुट मिलता है 9000 के अंदर सच में काफी अच्छा है। काफी कंपनी की मैं बात करूँ ना, 10,000 12,000 के बाद छोड़ ही दो, काफी काफी कुछ सिलेक्टेड कंपनी है लाइक 15,000 के अंदर भी इतने अच्छे पोर्ट्रेट शॉट नहीं प्रोवाइड कर रहा है। मैं सभी कंपनी की बात नहीं कर रहा हूँ, कुछ सिलेक्टेड कंपनी की बात कर रहा हूँ। तो उनमें से ये फोन 9000 के अंदर काफी अच्छे प्रोवाइड कर रहा है और काफी फोन के अंदर पोर्ट्रेट शॉट के अंदर सब्जेक्ट को डिटेक्ट करने में काफी स्ट्रगल वगैरह करते हैं, उस तरह का स्ट्रगल इशू इस फोन के अंदर नहीं मिल रहा है, यानी आप इंस्टेंटली अच्छे पोर्ट्रेट शॉट ले सकते हो। एंड मैंने डिफॉल्ट सेटिंग्स पे कुछ सारे पोर्ट्रेट शॉट ले चुका, आपको दिखाना चाहूंगा कुछ इस टाइप फोटोज निकल के आएगा। एंड गाइस ये फोटोज के अंदर देख सकते हो आप क्लियरिटी गाइस, ये नॉर्मल डे लाइट कंडीशन पे मैंने ले चुका हूँ, जहां पर गाइस देख सकते हो फोटोज वगैरह के अंदर जो एज कटिंग है, एज डिटेक्शन है, वहां पर आपको थोड़ा सा भी इशू वगैरह नहीं मिलेगा, काफी क्लियरिटी है। एंड गाइस सब्जेक्ट का कलर्स भी देख सकते हो, कुछ आपको एक्सपोज इशू वगैरह भी नहीं मिलेगा, नेचुरल कलर्स प्रोवाइड किया जा रहा है। पीछे बोकेन का जो इंटेंसिटी है वो तो आप इंक्रीज एंड डिक्रीज कर सकते हो। लेकिन गाइस जो भी टोटल आउटपुट मिलता है ना पोर्ट्रेट शॉट के अंदर अंडर 9000 पे, मैं कहूंगा अभी तक का सबसे बेस्ट फोन रहा 9000 पे इतने अच्छे पोर्ट्रेट शॉट्स आपको प्रोवाइड कर रहा है। तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपका ये फोन के अंदर पोर्ट्रेट क्वालिटी कैसा लगा। पहले फोटोज तो डाउनलोड कर लो, उसके बाद गाइस पोर्ट्रेट शॉट देख लेना। और गाइस बीच में एक बातें करना चाहूंगा, ये फोन अगर आप परचेस ऑलरेडी कर चुके हो तो वीडियो जरूर इन तक देख लेना, आपको और भी बातें या नॉलेज मिल जाएगा इस फोन के बारे में। लेकिन गाइस ये फोन आपको सस्ते में परचेस करना है या ऑफर प्राइस पे, तो इसके लिए भी आप डिस्क्रिप्शन चेकआउट कर सकते हो, वहां पर मैंने काफी सारा लिंक दे चुका हूं। अब गाइस नेक्स्ट बढ़ते इस फोन के नाइट मोड की तरफ। आपको डेडिकेट नाइट मोड मिल रहा है, बट नाइट मोड के अंदर कुछ ज्यादा आपको फीचर्स नहीं मिल रहा है, बस आप टेन एक्स तक जूमिंग कर सकते हो। बट इस नाइट मोड के बारे में कुछ ज्यादा बातें नहीं करना चाहूंगा। आपको 9000 के अंदर नाइट मोड प्रोवाइड कर रहा है, हालांकि उसके नाइट मोड की आउटपुट कुछ ज्यादा आपको इंप्रूवमेंट नहीं मिलेगा, बट आपको एवरेज लो लाइट का आउटपुट मिल जाएगा। एंड देख सकते हो कुछ इस टाइप फोटोज निकल कर आता है। अंडर 9000 के अंदर नाइट मोड मुझे पसंद है, बट ओवरऑल नाइट मोड मुझे कुछ ज्यादा अच्छे नहीं लगा। अब गाइस नेक्स्ट बातें करते हैं इस फोन की फ्रंट कैमरा के बारे में। तो यहाँ पर आपको एट एम पी का फ्रंट कैमरा मिल रहा है और गाइस यहाँ पर देख सकते हो डिस्प्ले के अंदर जो शेप मिल रहा है ना यू शेप, हालांकि काफी कंपनी आपको वी शेप का कैमरा प्रोवाइड करता है, तो उनमें से यू शेप काफी प्रीमियम लगता है। तो यहाँ पर आपको यू शेप का कैमरा प्रोवाइड किया जा रहा है, एट एम पी का कैमरा है एपर्चर एफ 2.0 के साथ। एंड फोटो मोड के अंदर लाइक सेल्फी मोड के अंदर देख सकते हो काफी अच्छे अच्छे फीचर्स प्रोवाइड किया जा रहा है, जैसे कि आप ब्यूटी को एडजस्ट कर सकते हो, काफी सारा फिल्टर है, ऑटो एचडीआर का सपोर्ट है।
एंड गाइस मैं डिफॉल्ट सेटिंग्स पे कुछ सारे सेल्फी फोटोज ले चुका हूँ, देख सकते हो कुछ इस टाइप फोटोज निकल के आएगा। एंड गाइस सेल्फी के अंदर थोड़ा सा एक्सपोज इशू आपको मिल जाएगा। एंड गाइस देख सकते हो स्किन टोन के अंदर थोड़ा सा चेंजेस मिल जाएगा। बट गाइस आप अगर ब्यूटी ऑफ करते हो तो ऑफ करने का ऑप्शन मिल जाएगा। एंड ब्यूटी ऑफ करने के बाद कुछ इस टाइप आपको सैंपल मिलेगा। एंड गाइस सैंपल के अंदर मैं बातें करना चाहूंगा कि Realme के जो प्रीवियस फोन है ना, उनसे काफी इंप्रूवमेंट आपको इस narzo n53 के अंदर मिलता है। एंड गाइस आपको अगर बोकेन का इफेक्ट ऑन करना है तो पोर्ट्रेट मोड आपको मिल रहा है, जहां पर आप इंक्रीज एंड डिक्रीज कर सकते हो। एंड पोर्ट्रेट मोड के अंदर जो सेल्फी निकल कर आता है देख सकते हो कुछ इस टाइप। तो यहाँ पर थोड़ा सा एज कटिंग के अंदर आपको इशू वगैरह मिलेगा, यानी एज डिटेक्शन के अंदर। अदरवाइज गाइस जो सेल्फी वगैरह निकल कर आता है ना, जस्ट वो जो वाव वाला सेल्फी होता है ना, थोड़ा ब्यूटी ब्यूटी लगा के, वो आपको इस फोन के अंदर मिल जाएगा। बट एक्चुअल सेल्फी ने के अंदर अगर काम देखा जाए तो वो शायद आपको इस फोन के अंदर नहीं मिल रहा है। तो गाइस यही था कुछ फोटो के मामले में बातें। अब वीडियो के मामले में बातें करते हैं, पीछे की कैमरा से आप मैक्सिमम वीडियोस 1080p 30 FPS पे ले सकते हो एंड फ्रंट कैमरा से आप मैक्सिमम वीडियोस 720p 30 FPS पे ले सकते हो। अब आपको सैंपल भी दिखाता है और इसके साथ ही इस फोन पे आप स्लो मोशन वीडियोस भी रिकॉर्डिंग कर सकते हो।
कैमरा की बात करें तो फ्रंट कैमरा से आप मैक्सिमम 720p 30 fps से वीडियोस निकाल सकते हो n53 के अंदर। और यहाँ पर मैं बात करना चाहूँगा, मैं शॉप के अंदर लाइक इंडोर लाइट कंडीशन पे ये वीडियोस कैप्चर्स कर चुका हूँ। तो देख सकते हो वीडियो क्वालिटी आपको काफ़ी बेहतर लगेगा 720p 30 fps। Mostly आपको लगेगा कि 1080p 30 fps का जो एवरेज क्वालिटी है ना, उसी तरह का आपको क्वालिटी प्रोवाइड कर रहा है। और यहाँ पर देख सकते हो फेस के अंदर हल्का सा आपको एक्सपोज इशू मिलेगा। अदरवाइज गाइस पीछे की जो कलर्स क्वालिटी है, मुझे कलर्स काफ़ी नेचुरल लगा, बैक कैमरा जैसा उतना बूस्टेड वगैरह नहीं लगा, बट जो भी कलर्स क्वालिटी है ना वो ठीक ठाक है। अगर आप हर सनलाइट पे लेते हो तो शायद थोड़ा बूस्टेड इशू या एक्सपोज इशू आपको ज़्यादा मिल सकता है। तो चलिए मैं ट्राई करता हूँ थोड़ा बाहर जाके हर सनलाइट के अंदर। तो यहाँ पर देख सकते हो हर सनलाइट पर आने के बाद ही जो मेरा स्किन टोन है वो थोड़ा सा वार्म हो चुका है एंड पीछे थोड़ा सा एक्सपोज इशू आपको ज़्यादा मिल रहा है। तो overall 720p 30 fps की वीडियो क्वालिटी आपको लाइक एंट्री लेवल फ़ोन की बात नहीं, बजट सेगमेंट की बात किया जाए उसके हिसाब से चलो एवरेज क्वालिटी रियलमी प्रोवाइड कर रहा है।
तो गाइस यही था ओवरऑल n53 के कुछ फोटोग्राफी एंड वीडियोग्राफी के बारे में बातें। आपको जो फोन मिल रहा है अंडर 9000 के अंदर, मैं कहूँगा ये काफ़ी बेहतर एक फ़ोन है। यहाँ पर मैं बातें करना चाहूँगा लाइक इस फ़ोन के अंदर कैमरा के अंदर क्या डाउनग्रेड है। तो गाइस मैं काफ़ी सोचा कि यहाँ पर डाउनग्रेड आपको क्या मिल रहा है, तो मुझे तो सभी फीचर्स लाइक अच्छे मिल रहे हैं। बस फ्रंट कैमरा के अंदर 1080p 30 fps का रिकॉर्डिंग मिल जाता है एंड सेल्फी कैमरा का जो पोर्ट्रेट मोड है वहाँ पर थोड़ा एज कटिंग के अंदर इंप्रूवमेंट मिल जाता। तो लाइक इस फोन का प्राइस अगर 12,000 13,000 भी हो जाता तो शायद मुझे अच्छा लगता या वो भी वैल्यू फॉर मनी हो सकता था। बट अंडर 9000 पे ये एक बेस्ट कैमरा फ़ोन अभी की टाइम पे है, लाइक 2023 का हाफ ईयर चल रहा है तो उसके हिसाब से ये फ़ोन मुझे बेस्ट लगा। बाकी अगर आप ये फ़ोन ऑलरेडी यूज़ कर रहे हो तो अपना एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स पे शेयर करना नहीं भूलना। और आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए गाइस गुड बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।